Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ पोहे की ऐसी नाश्ता की रेसिपी फ्रेंड्स, जिसको एक चम्मच तेल से हम बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही सॉफ्ट ये नाश्ता बन के तैयार होती है। बच्चे के लंच बॉक्स में छोटी मोटी भूख के लिए इस नाश्ते को बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलो देर न करते हुए इस नाश्ते को बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने एक कप पोहे लिए हैं। तो पोहे को इस तरह से मिक्सर जार में डाल दीजिए। हम एक कप पोहे से इस नाश्ते को बना के तैयार करेंगे, जो बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती। तो एक कप पोहे को इस तरह से मिक्सर जार में डाल दीजिए। पोहे डालने के बाद इसका पोहे का आटा बना के तैयार कर लें। जैसे सूजी रहते हैं ना, उसी तरह से इसको बना के तैयार कर लेना है। तो इस तरह से तैयार करने के बाद एक कढ़ाई लेना है। कढ़ाई में एक चम्मच तेल गरम कीजिए और तेल का हल्का सा गर्म होने के बाद इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच चना के दाल को इस तरह से मैंने डाल दिया है और आधी छोटी चम्मच मैंने उड़द के दाल को भी इसी तरह से डाल के तैयार कर लिया है। आधी छोटी चम्मच इसमें काली वाली सरसों इस तरह से डाल देना है और हल्का सा इसको कलर चेंज होने तक पका लेना है। इस तरह से चना दाल और उड़द दाल से ना ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है फ्रेंड्स। तो हल्की सी मिला लीजिए और हल्का सा कलर चेंज होने के बाद इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च का यूज़ किया, क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्च नहीं डाले हैं। आप जो तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। और एक कप पोहे के लिए मैंने एक कप इस तरह से पानी डाल के तैयार कर लिया है। कप या कटोरी किसी से भी मेजरमेंट करके इस नाश्ते को बिजली बना सकते हैं। और बारीक कटी खूब सारी इसमें धनिया पत्ती डाल देना है और आधी छोटी चम्मच नमक या नमक अपनी टेस्ट के अनुसार डाल देना है। और जो जो पोहे का आटा बना के रखे थे ना, उसको इस तरह से डाल दीजिए और गैस का फ्लेम लो करके ना अच्छे से इसको मिला लीजिए। बहुत ही झटपट ये डो फॉर्म में आ जाता है, आप देख भी सकते हैं। इस तरह से बहुत ही सिंपल इजी तरीके से आप पोहे की इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से दो से तीन मिनट में ना बहुत ही अच्छे से हमारा पोहे का आटा पक के तैयार हो जाता है। टेस्टी सी नाश्ता को बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता, बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो इस तरह से डो फॉर्म में आने के बाद इसको इस तरह से प्लेट में निकालिए। तो इस तरह से मैंने एक बड़ा सा फैला वाला प्लेट लिया है ताकि हमारे जो आटे हैं ना बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाए और हमारे नाश्ता बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाए। तो इस तरह से सभी आटे को इस तरह से निकाल लीजिए और हल्का सा ठंडा होने के बाद इसको हमको अच्छे से चिकना डो बना के तैयार कर लेना है। तो हाथों में हल्का सा तेल लगा लीजिए और हल्का गर्म रहे ना तभी इस तरह से इसको अच्छे से चिकना डो बना के हमको तैयार कर लेना है। तो इस तरह से एक से दो मिनट में ना बहुत ही आसानी से ना ये आटा गूँथ के तैयार हो जाता है। तो इस तरह से हल्का गर्म रहना तभी इस प्रोसेस को करना फ्रेंड्स, ताकि हमारे नाश्ता ना बहुत ही टेस्टी बन। तो इस तरह से गूँथने के बाद छोटा सा लोई लेना है। इस तरह से छोटा सा लोई लेने के बाद ना हाथों में इस तरह से राउंड शेप में बना के तैयार कर लेना है। आप चाहो तो दूसरे शेप में भी बना सकते हैं। मैं इस तरह से राउंड शेप में बना के तैयार करूँगी, इससे हमारे नाश्ता ना बहुत ही यमी बन के तैयार होगी। तो इस तरह से मैंने छोटा छोटा बना, आप चाहो तो इसको बड़ा साइज़ में या टिक्की की तरह भी बना के तैयार कर सकते हैं। इस नाश्ते को बना के तैयार करूँगी, इससे क्या होता है दिखने में भी अच्छा लगता है और खाने में तो टेस्टी ये नाश्ता बनेगा ही। तो इस तरह से मैंने सभी नाश्ते को तैयार कर लिया है। इस तरह से तैयार करने के बाद इसको हम लोग स्टीम करेंगे। तो स्टीम करने के लिए एक कढ़ाई में मैंने पहले से पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। पानी गर्म होने के बाद ना नीचे स्टैंड रखिए और जो प्लेट हम लोग नाश्ता बना के रखे थे ना उसको इस तरह से डाल दीजिए डालने के बाद इसको इस तरह से ढक के लो टू मीडियम गैस में इसको पाँच मिनट के लिए स्टीम कर लेना है। पाँच मिनट में बहुत ही अच्छे से स्टीम हो जाता है। तो इस तरह से हल्का सा चेक कीजिए और इस तरह से कढ़ाई से निकालने के बाद हल्का सा ठंडा करने के बाद देख सकते हैं कितना स्पंजी हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। और इसको टेस्टी बनाने के लिए चलो इसको तड़का लगाते हैं। तो तड़का लगाने के लिए एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल गरम कीजिए और एक चम्मच तेल से ना इस नाश्ते को हम फ्राई करके भी तैयार करेंगे। तो तेल गर्म होने के बाद आधी छोटी चम्मच काली वाली सरसों डाल देना है और खूब सारी इसमें कड़ी पत्ता डाल देना। आप चाहो तो इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। कड़ी पत्ता से ये नाश्ते में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो कड़ी पत्ता स्किप ना कीजिए। और सरसों और कड़ी पत्ता का हल्का सा कलर चेंज होने के बाद इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है। कश्मीरी लाल मिर्च का सिर्फ मैंने कलर के लिए यूज़ किया, तो इस तरह से कश्मीरी लाल मिर्च डाल देना है और हल्का सा एक से दो चम्मच इसमें पानी डाल देना है ताकि जो मिर्ची डाले ना जले ना। और जो नाश्ता बना के रखे थे ना उसको इस तरह से डाल दीजिए और लो टू मीडियम गैस में एक से दो मिनट पका लेना ताकि हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छे से कलर आ जाए। धनिया पत्ती डालिए और तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी नाश्ता। आप देख भी सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है। तो इस तरह से प्लेट में निकालिए और इस तरह से पोहे का आप बहुत ही अलग और यूनिक तरीके से नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। पोहे के नाश्ते खा खा के बोर हो गए तो इस तरह से बहुत ही अलग और यूनिक तरीके से नाश्ता आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो इसी तरह नई नई रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली रेसिपी देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you for watching. Har Har Mahadev.